नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इंग्लिश wine shop आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इंग्लिश wine shop अगर आप खोलना चाहते हैं तो कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, दुकान कहाँ खोलना चाहिए, लोकेशन कैसा होना चाहिए, साथ ही इस बिज़नेस से जुड़े लाइसेंस क्या-क्या होंगे, क्या-क्या चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ेगी, स्टॉक आप कहाँ से उठा सकते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, wine shop एक ऐसा बिज़नेस है जो दूसरे बिज़नेस के मुकाबले बहुत ज़्यादा चलता है। आपने देखा ही होगा लॉकडाउन के टाइम पे जहां एक तरफ दूसरी तरह के दुकानें जो थी वो बंद पड़ी हुई थी, लेकिन wine shop खुले हुए थे और वहां भीड़ भी आपने बहुत देखा होगा, लोग जो हैं लाइन लगा लगा कर वहां पे शराब खरीदने गए थे। तो ये बिज़नेस की कितनी डिमांड है आपने ये समझ ही लिया होगा। आज की डेट में अगर देखा जाए तो दोस्तों, शराब पीना वैसे सुनने में बड़ा अजीब सा लगता होगा, लेकिन ये एक ट्रेंड बनता जा रहा है। लोगों में आप देखेंगे कि लोगों को पीना जो है वो बहुत पसंद है आज की डेट में, और इसीलिए इसकी डिमांड जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और एक चीज़ मैंने जो देखी है वो ये देखी है कि इसमें उम्र, छोटी उम्र के लोग हों या बड़ी उम्र के लोग हों, हर किसी को ये पता है कि ये सेहत के लिए हानिकारक है, लेकिन इसके बावजूद लोगों में, चाहे उम्र छोटी हो चाहे उम्र बड़ी हो, चाहे कम उम्र के हो चाहे ज़्यादा उम्र के हो, सब में शराब को लेकर एक अलग ही क्रेज़ बना रहता है। हर एक छोटी चीज़ में दारू चाहिए लोगों को। तो अगर लोग पी रहे हैं तो फिर आप देख रहे हैं कि भाई इसमें डिमांड कितनी है। अगर डिमांड है तो इसमें इनकम कितनी होगी आप समझ सकते हैं। तो इसीलिए ये एक ऐसा डिमांडिंग बिजनेस बन गया है जिसे आप अगर शुरू करते हैं तो आपको कभी लॉस नहीं होगा। सवाल ही पैदा नहीं होता कि इसमें आपको कभी लॉस होगा। आपको क्या करना है अगर आप इस बिज़नेस को शुरू करना चाहते हैं तो हम आपको इसके बारे में आगे बताएंगे। दोस्तों, आपने देखा होगा अपने एरिया में हर चौक चौराहे में wine shop खुले हुए हैं, आपको देखने को मिलेगा, बाकायदा लाइसेंस के साथ बोर्ड लगाए हुए। सिर्फ ऐसे नहीं, मार्केट में ऐसी बहुत सी कंपनियां हैं जो वाइन प्रोडक्शन करती है और अरबों रुपए का मुनाफा कमाती है। तो दोस्तों, अगर आप इस इसका एक छोटा सा शॉप खोलना चाहते हैं और आप भी इस फील्ड में उतर कर पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। तो सबसे पहले तो आपको एक छोटा सा शॉप लेना होगा, साथ ही गोदाम अगर मिल जाए, गोदाम अगर ले ले तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक जो है वो आप रख पाएंगे। लेकिन अगर मान लीजिए कि गोदाम नहीं लेना चाहते तो एक छोटे से शॉप से भी आप शुरू कर सकते हैं। हालांकि हर बिज़नेस की तरह इस बिज़नेस में भी शुरू में ही आपको बता दूं कि ये आपके बजट पे निर्भर करेगा। लगाने वाले पाँच लाख लगा के भी शुरू करते हैं और पचास हज़ार लगा कर भी लोग शुरू करते हैं। अगर आप कम पैसा लगाएंगे तो आप कम माल उठा के आप दुकान की शुरुआत कर पाएंगे। अगर आप ज़्यादा पैसा लगाएंगे तो आपका दुकान जो है वो माल से भरा होगा। बस यही फ़र्क होता है। अगर बात करें कि इसमें लाइसेंस क्या-क्या लगेगा तो आपको जीएसटी नंबर लगेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर लगेगा, आपको जो है अपने दुकान में एक वर्कर रखना होगा। साथ ही आपको, जैसा मैंने कहा कि बहुत बड़ी मात्रा में ना सही लेकिन मीडियम मात्रा में माल स्टॉक करना होगा।
तो इस बारे में डिटेल में मैं आपको बताऊंगा वीडियो में, वीडियो देखते रहिए। पर पहले जान लीजिए कि कितने तरह के तर, मतलब प्रकार हैं इस बिज़नेस में उतरने के, आप कितने तरह से उतर सकते हैं। तो इस बिज़नेस में उतरना है तो आप देसी शराब शॉप खोल सकते हैं, आप इंग्लिश wine shop खोल सकते हैं, या फिर आप देसी और इंग्लिश दोनों मिक्स करके एक ही दुकान में बेचने का शॉप खोल सकते हैं, जिसमें इंग्लिश भी बेचेंगे देसी भी बेचेंगे ऐसा। तो इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें, चाहे आप जैसा भी प्रकार का आपने ओपन करना सोचा है, आपको एक दुकान लगेगा, गोदाम लगेगा। गोदाम अगर आपने नहीं भी लिया तो दुकान तो आपको लगेगा ही। अब अगर आपका दुकान अपना है तो फिर आपको तो फिर कोई टेंशन ही नहीं है, क्योंकि आपको रेंट भी देना नहीं है। लेकिन अगर आपका दुकान अपने अपना नहीं है तो फिर आपको तो लगेगा, तो आपको रेंट देना लगेगा। तो उसमें आपको कम से कम नहीं भी तो अब चाहे मार्केट के हिसाब से देख लें, रेंट पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, लोकेशन के ऊपर निर्भर करता है। जैसा लोकेशन होगा उस हिसाब से आपके दुकान का किराया होगा। अब अगर बात करूं कि शॉप लाइसेंस भी आपको लेना पड़ता है, जिसमें पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक का लग जाता है। साथ ही आपको सिक्योरिटी मनी भी देना पड़ता है। अब वो लोकेशन के हिसाब से वो लोग तय करेंगे कि आपसे कितना लेंगे। ये एक चीज़ हो गई। इसके बाद आपको एक वर्कर रखना होगा जिसका कम से कम दस से पंद्रह हज़ार रुपया आपको सैलरी देना ही होगा। एटलीस्ट डेढ़ सौ स्क्वायर फीट से दो सौ स्क्वायर फीट तक की जगह चाहिए आपको जो आप शॉप लेंगे उसमें। इसके बाद जैसा मैंने कहा था आपसे कि लाइसेंस में जीएसटी नंबर, उसके बाद शॉप लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सब कुछ आपको लगेगा। इसमें भी मैं आपको बता दूं, इसमें भी दो टाइप के होते हैं लाइसेंस। एक है ऑन लाइसेंस, दूसरा है ऑफ लाइसेंस। ऑन लाइसेंस उनको दिया जाता है जहां शराब पी भी जाती है, मतलब शराब की बिक्री भी होती है और खपत भी होती है। For example beer bar, restaurant, hotel आदि। ऑफ लाइसेंस उनको दिया जाता है जो शॉप खोलते हैं जहाँ पे उनके कस्टमर आते हैं, शराब खरीदते हैं और कहीं और ले जाकर पीते हैं। तो ये दो तरीके के जो लाइसेंस है ये दिए जाते हैं। इसके बाद बारी आती है कि अगर जैसे मैंने कहा कि इन्वेस्टमेंट, मैंने तभी ये बताया, लेकिन फिर से अगर मोटा मोटी समझने के लिए कहूँ तो आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं इसमें, तो आप जितना आप लगा सके उतना बेहतर है। लेकिन अगर आप पचास हज़ार एक लाख से शुरुआत करते हैं तो भी चलेगा, या फिर आप पाँच लाख लगाना चाहते हैं तो भी आप चलेगा। जितना आपके पास बजट होगा आपको उसके हिसाब से आप शुरुआत कर सकते हैं। बस यही है कि बस फ़र्क क्या होगा कि अगर आप ज़्यादा पैसे लगाएंगे तो ज़्यादा माल आप ले पाएंगे एक ही बार में, कम पैसे लगाएंगे तो कम माल के साथ आप शुरुआत करेंगे। खैर अगर प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं इस बिज़नेस में, तो इस बिज़नेस में आप जो है महीने के शुरुआती दौर पर अगर कहूँ तो पच्चीस तीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार, साथ ही एक लाख तक की इनकम आप कर सकते हैं। और आने वाले टाइम में जैसे जैसे आपका बिज़नेस बढ़ेगा, आपका बिज़नेस जमना शुरू हो जाएगा, कस्टमर्स की भीड़ लगनी शुरू हो जाएगी, जितना ज़्यादा सेल होने लग जाएगा, फिर तो आप लाखों में खेलेंगे महीने।
लाखों रुपए आपकी इनकम होने लग जाएंगे महीने के महीने। तो इस बिज़नेस में बहुत ज़्यादा पैसा है और ये बिज़नेस ऐसा है कि बहुत ही जल्दी जो है ये ग्रो कर जाता है, क्योंकि आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि कस्टमर कितनी जल्दी इस फील्ड में आते हैं, आप जानते ही हैं, इसमें ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। तो खैर, अगर आप wine shop start करना चाहते हैं तो आपको इन चीज़ों की ही ज़रूरत है। आपको आपके हिसाब से आप अपना एक शॉप ढूंढिए, बजट के हिसाब से आप माल उठाइए। अब बारी मैं ये भी बता दूं आपको कि भाई आप माल कहाँ से उठाएंगे। तो माल आप अगर होलसेल में लेना है तो आपको जो है आप चाहें तो वैसे ऑफलाइन भी पता कर सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन भी आप पता कर सकते हैं। आपको just dial dot com, India mart, इन सब के ज़रिए आपको पता चल जाएगा कि लीकर का होलसेलर कौन-कौन है और कहां-कहां से आप मंगा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया में कहां-कहां से ये आप माल उठा सकते हैं होलसेल में। लीकर होलसेलर अगर आपने सर्च किया तो आपको बहुत सारा देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप जो है माल कहाँ से उठाना है ये भी आपको पता चल जाएगा। ऑफलाइन भी आप पता कर सकते हैं कि भाई ये जो पहले से दुकानदार लोग हैं वो कहाँ से माल उठाते हैं, वो आप उनके पास जाके थोड़ा सा आप इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से आपको ये पता चल जाएगा। खैर, तो दोस्तों ओवरऑल जो है अगर मैं कहूँ कि इस बिज़नेस में आप आना चाहें तो बहुत ही बेहतर बिज़नेस है और बहुत ही जल्दी ग्रो होता है, बहुत ही ज़्यादा पैसे आपको इस बिज़नेस में कमाने को मिलता है, देखने को मिलता है। तो अगर आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इसमें आ सकते हैं। तो कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर बताइएगा। अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और मेरे साथ इस चैनल में जुड़ जाइए ताकि मैं इस तरह के आइडियाज़ जो लाता रहता हूँ उसमें से कोई आपके भी काम आ जाए और आपने भी अगर कोई मेरे वीडियो देख के, मेरे आइडिया देख के अगर आपने शुरुआत की तो वो मुझे भी अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।